हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजय चौहान और आप देख रहे हैं POSTAL LEARNING POINT। लंबे समय के इंतज़ार के बाद अब आपको पोस्ट ऑफिस में NEFT और RTGS की सुविधा का लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। अब आप किसी भी बैंक का पैसा पोस्ट ऑफिस के किसी भी खाते में ट्रांसफ़र कर पाएंगे और पोस्ट ऑफिस के बचत खाते से बैंक के किसी भी खाते में आप पैसा ट्रांसफ़र कर पाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। पोस्ट ऑफिस में दो प्रकार के सेविंग अकाउंट्स ओपन किए जाते हैं। पहला है आईपीपीबी और दूसरा है पोस्ट ऑफिस का बचत खाता। आईपीपीबी जो कि जीरो बैलेंस से ओपन किया जाता है और उसमें पासबुक भी नहीं मिलती है, जिसमें NEFT, RTGS, IMPS और यूपीआई की सुविधाएं पहले से अवेलेबल हैं। अब बात करते हैं पोस्ट ऑफिस के बचत खाते की, जो कि पासबुक वाला है। NEFT और RTGS की सुविधा बचत खाते में 1 मई 2022 से लागू होगी। पोस्ट ऑफिस से किसी भी बैंक के खाते में आप NEFT के थ्रू पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं और यदि आप अन्य बैंक से पोस्ट ऑफिस के खाते में पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपको बचत खाता नंबर और आईएफएससी कोड के थ्रू आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब बात करते हैं NEFT के फ़ायदों की। लंबे समय से यह मांग की जा रही थी कि पोस्ट ऑफिस का जो बचत खाता है वह बैंकों से जुड़ा हुआ होना चाहिए और उससे बैंकों से पैसा ट्रांसफ़र किया जा सकना चाहिए। तो अब सरकार ने यह सुविधा शुरू कर दी है। तो अब आप किसी भी बैंक से पोस्ट ऑफिस में पैसा ट्रांसफ़र कर पाएंगे और साथ ही यदि आपके पोस्ट ऑफिस के खाते में पैसा पड़ा हुआ है तो वह भी आप किसी भी बैंक के खाते में पैसा ट्रांसफ़र कर पाएंगे। इसके साथ ही अब आप आने वाले समय में डायरेक्ट बैंक से पीपीएफ और सुकन्या का पैसा जमा कर पाएंगे और इसके लिए आपको आईपीपीबी का खाता ओपन करवाने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो यह सुविधा जब भी शुरू होगी तब हम आपको बता देंगे। अब बात करते हैं बैंक से पोस्ट ऑफिस में पैसा कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आप किसी भी बैंक से पोस्ट ऑफिस में पैसा ट्रांसफ़र करवा सकते हैं या फिर आपके पास बैंक की नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग है तो उसके ज़रिए भी आप आसानी से पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और जिस प्रकार से आप दूसरे बैंकों का पैसा ट्रांसफ़र करते हैं उसी प्रकार पोस्ट ऑफिस के बचत खाता नंबर लिखना होगा और आईएफएससी कोड के अंदर पोस्ट ऑफिस का आईएफएससी कोड जो कि पूरे भारत में एक ही है वो लिखना होगा। पीओएसबी का मतलब होता है पोस्ट ऑफिस का बचत खाता। यहाँ पर कंफ्यूज होने की कोई आवश्यकता नहीं, आईपीपीबी का खाता अलग होता है। अब बात करते हैं आईएफएससी कोड की। तो आईएफएससी कोड पोस्ट ऑफिस में आपको दो तरह के मिलेंगे।
कई बार गूगल पर सर्च करने पर भी आपको पोस्ट ऑफिस के आईएफएससी कोड के अंदर आईपीपी का आईएफएससी कोड बता दिया जाता है, इसलिए आपको यहाँ पर ध्यान देने की आवश्यकता है। आईपीपी का आईएफएससी कोड होता है आईपीओएस छः बार जीरो उसके बाद एक। यह आईएफएससी कोड पूरे इंडिया में सभी आईपीपी अकाउंट का एक ही होता है। इसके बाद बात करते हैं पोस्ट ऑफिस के पीओएसबी का जो आईएफएससी कोड है, जो कि अभी अभी लॉन्च हुआ है, इसका आईएफएससी कोड है आईपीओएस चार बार ज़ीरो उसके बाद डीओपी है। यह भी पूरे भारत के लिए एक ही आईएफएससी कोड है, अलग अलग पोस्ट ऑफिस के लिए अलग अलग आईएफएससी कोड नहीं होता है। अब बात करते हैं यदि आपको पोस्ट ऑफिस से बैंक के किसी अन्य अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करवाना है तो उसके लिए आपको तीन प्रकार के ऑप्शन मिलेंगे। उसमें पहला है आपको पोस्ट ऑफिस के काउंटर पर जाकर पासबुक और विड्रॉल फॉर्म भर कर देना होगा और उसके साथ इस प्रकार का फॉर्म NEFT फॉर्म भरकर भी देना होगा। यदि आपकी राशि दो लाख से ऊपर है तो उसका RTGS भी कर सकते हैं। इस फॉर्म की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब बात करते हैं पोस्ट ऑफिस की नेट बैंकिंग की। पोस्ट ऑफिस की नेट बैंकिंग की सुविधा आपको एक मई से शुरू हो जाएगी और यहाँ पर आपको आपके बैंक का खाता नंबर और बैंक का आईएफएससी कोड डालना होगा और उसी प्रकार इंडिया पोस्ट के मोबाइल बैंकिंग के अंदर भी यह सुविधा मिलेगी। वहाँ पर आपको बैंक अकाउंट और आईएफएससी कोड डालना होगा और इस प्रकार से पोस्ट ऑफिस की नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग के जरिए आप NEFT करते हैं तो किसी प्रकार का चार्ज नहीं लगेगा। अब बात कर लेते हैं यदि आप पोस्ट ऑफिस के काउंटर पर जाकर NEFT करवाते हैं तो कितना चार्ज देना होगा। यदि आप एक हज़ार रुपये तक NEFT करते हैं तो ढाई रुपये प्लस जीएसटी देना होगा, जो कि वर्तमान में दो रुपये पंचानवे पैसे बनता है। दस हज़ार से एक लाख तक NEFT करने पर पाँच रुपये प्लस जीएसटी देना होगा। उसी प्रकार आगे एक लाख से दो लाख तक NEFT करवाने पर आपको पंद्रह रुपये प्लस जीएसटी देना होगा और आगे दो लाख से पंद्रह लाख तक, जो कि मैक्सिमम लिमिट है, NEFT करवाने पर पच्चीस रुपये प्लस जीएसटी देना होगा। पोस्ट ऑफिस के अंदर NEFT के कुछ लिमिट्स भी होती हैं। यदि आप पोस्ट ऑफिस के काउंटर पर NEFT करवाते हैं तो मिनिमम एक रुपये से लेकर मैक्सिमम पंद्रह लाख रुपए तक पर डे का आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। इसी प्रकार से पोस्ट ऑफिस की मोबाइल बैंकिंग और नेट बैंकिंग के अंदर आपको मैक्सिमम पर ट्रांजैक्शन आप दो लाख तक की NEFT कर सकते हैं और यह आप दिन में पाँच बार NEFT कर पाएंगे। पर डे आप दस लाख से ज़्यादा का ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे। पोस्ट ऑफिस ने सेफ्टी और रिस्क को देखते हुए रात के आठ बजे से लेकर सुबह के आठ बजे के बीच में केवल दो लाख की लिमिट रखी है, केवल आप दो लाख की NEFT कर पाएंगे। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।